सीतापूर के महोली कोतवाले इलाके में चंदीपुर गाउं में बुधवार के सुबह हुए गोली कांड से मचीद संसनी के बाद मौके पर पहुचे पुलिस आदिकारियों ने घटना के कारणों की जाँच परताल की गोली कांड और इटा और लाठी चलने से कुछ लोग घायल हो गए थे दो लोगों को गोली के छर्री लगे थे जबकि अन्ने तीन लोग इटा और लाठीयों के चलने से घायल होने बताये गए घटना के बाद मौकाय वार्दात पर पहुचकर अपर पुलिस अधिक्षक दक्षणी एनपी सिंग, सियो महोली अमन सिंग और कोतवाल अनुप शुकला ने जाच परताल की चंदीपुर में गोली कांड का असली कारम क्या था, कितने लोगों की गरबतारी हुई अपर पुलिस अधिक्षक दक्षणी एनपी सिंग ने जानकारी दी अज सुबह अलगवत आठ बिजेट सुष्णा थना महोली पर आई थी, थना महोली के गराम चंदी पुर्वा में एक फैरिक हुई, तो दो लोग हैं हो गया है गराम में हम समय लोग विजिट किये, वहां जाके जानकारी ये हुई कि वहां पे एक धनाई डाम का विक्ति है, जो कल अपने दर्वाजे पर बैठा हुआ था, गाउं के ही एक पासी समाज के विक्ति भाइक से बहुत देज, उसके पगल से लिए, इसके धूल उनके पर प मंगू का दामा जिससे जगडा हुआ था, इसके परिवार की महिलाओं ने उनको रोख दिया, इनके साथ मार पीट किया, बाद में वो अपने घर पे भाग के आए, तो कुछ लोग इधर से, कुछ लोग अधर से अपना आपसे पत्थर बाजी कर लिये, उसी बीच में कोई कर दिया, इसमें दो लोग को पैलेट्स लगी है, बहुत ही सुपरफीसियल है, उन दोनों का नाम करमसा कम्रेश कुतर मंगू है, सत्प्रकास कुतर मेवाला है, दोनों वजला स्पिताल में एडमेट है, उनकी हारत बिलकुल बहतर है, उनकी चोट सुपरफीसियल है, खाने पर नामज़त मुकदमा लिख लिया गया है, उसके दो आनमी अरेस्ट कर लिये गया है, मौके पर आवस्यक पुलिस बल का बंदोविस्त कर दिया है, साथ दिवर्ष्था गाउं में इस समय कायम है